टंकी से नहीं हो रही पेयजल की सप्लाई, ग्रामीणों ने कलेक्टर को सौंपा ज्ञापन। धौलपुर जिले की इंदौली ग्राम पंचायत के गांव कुरेधा में करीब एक वर्ष पूर्व टंकी का कार्य पूर्ण हो गया है, लेकिन अभी तक पेयजल की सप्लाई शुरू नहीं हुई है। यहां तक कि पूरे गांव में कनेक्शन भी कर दिए गए हैं। लोगों ने टंकी से पेयजल की सप्लाई को नियमित कराने की मांग को लेकर जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा है, जिसमें ग्रामीणों ने बताया कि पीने योग्य पानी के लिए पड़ोस के गांव में भटकना पड़ता है। समस्या को लेकर कई बार सरपंच को भी अवगत कराते हुए मौखिक रूप से कहा गया, लेकिन कोई ध्यान नहीं दिया गया। ग्रामीणों का कहना है कि भीषण गर्मी में भी पानी की सप्लाई नहीं होने से परेशानी हो रही है। उन्होंने मांग की है कि अधिकारियों को निर्देशित कर टंकी से जल सप्लाई सुचारू की जाए, जिससे पानी मिल सके।
मेरा नाम मनीष कुमार शर्मा है, गांव इंदौली। हमारे गांव में पानी की समस्या थी, जिसके लिए टंकी लगाई गई थी और टंकी से पानी का समाधान नहीं हो रहा है। गांव गांव में जो टंकी चलाने वाला है जो नहीं लगाया गया है और जिसकी कोई गारंटी नहीं दे रहा नहीं दे रहा है। और पानी लेने के लिए हमें दो किलोमीटर दूर जाना पड़ता है, पशुओं के लिए पानी लाना पड़ता है और पीने का लाना पड़ता है, जिसके लिए इस गर्मी में परेशान होती पूरी जनता परेशान हो रही है। हम गाँव वाले जिसके लिए आज ज्ञापन देने आए हैं कलेक्टर को।
मेरा नाम सचिन शर्मा है। हमारे गांव में एक टंकी लगाई गई थी, वो अभी चालू चालू हो गई है। कोई टाइम टेबल नहीं है उसका, जिसकी वजह से गांव वाले दूसरे गांव से पानी भर कर लेके आ रहे हैं।
गांव में पानी भारी है, खारा है। हाँ, मेरा नाम रिंकू शर्मा है, मैं गांव इंदौली से हूँ। अब हम लोग यहाँ पे गांव वाले सब लोग यहाँ पे आए हुए हैं धौलपुर। पानी की काफ़ी समस्या है, गर्मी का इतना टेम्परेचर है और टंकी छः मंथ से करीब करीब लगाई हुई है। कोई चलने का कोई टाइम टेबल नहीं है, चलने का कोई सिस्टम नहीं है। और वहाँ पे जो लड़का चलाने वाला है, ट्यूबवेल चलाता है, वो, वो कोई मतलब सिस्टम नहीं है चलाने का, लड़का नहीं लगाया नहीं गया है। इस वजह से गांव वाले परेशान हैं। दो तीन किलोमीटर की रेंज से पानी लेके आते हैं। तो समाधान के लिए धौलपुर आए हुए हैं, कृपया इस समाधान का।